Hello students, welcome to Education Rise. भूगोल कक्षा 12 के लिए एग्जाम से पहले इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। आइए जल्दी से फटाफट से बिना टाइम खराब किए यहाँ पर सबसे पहले हम खंड अ में कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, उसके बाद ब और स देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक नगर है? ऑप्शन है आपके पास चार, कैनबरा, लंदन, मक्का और ओसाका। तो इसका सही जवाब रहेगा मक्का जो है ये एक सांस्कृतिक नगर है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन द. मैं केवल राइट ऑप्शन बताऊंगा, जो राइट आंसर है उसी को हम देखेंगे। तो इसका सही जवाब रहेगा 15 से उनसठ वर्ष के आयु वर्ग की जनसंख्या को कार्यशील जनसंख्या माना जाता है। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से किस तत्व को माता प्रकृति कहा जाता है? तो इसका सही जवाब रहेगा भौतिक पर्यावरण को माता प्रकृति कहा जाता है। नेक्स्ट चौथा प्रश्न है, जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की प्रथम अवस्था रहती है, प्रथम अवस्था में रहता है, क्या रहती है? तो इसका सही जवाब रहेगा कि जो प्रथम अवस्था होती है जनांकिकीय संक्रमण की, इसमें उच्च जन्म दर होती है और उच्च मृत्यु दर होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से प्राथमिक आर्थिक क्रिया में सम्मिलित नहीं है। तो प्राथमिक आर्थिक क्रिया में जो है वो विनिर्माण उद्योग सम्मिलित नहीं है, बाकी खनन, मत्स्य पालन और कृषि ये प्राथमिक आर्थिक क्रिया में सम्मिलित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिलिकॉन घाटी कहाँ पर स्थित है? तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के समीप जो है वो सिलिकॉन घाटी स्थित है। सही जवाब रहेगा ऑप्शन स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रदेश में प्रलेखित प्राचीनतम नगरीय बस्ती है? तो ये जो है ना, इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन ब, सिंधु घाटी सभ्यता। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सन 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन अ, तमिलनाडु में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक रहा है। अगला क्वेश्चन है सातवां, निम्न में से प्राचीन नगर का उदाहरण कौन सा है? तो ये जो प्रयाग है इलाहाबाद के पास में, इस ये जो है वो प्राचीनतम नगर माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौह अयस्क के प्रगलन के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन अ, मैंगनीज जो है वो लौह अयस्क के प्रगलन के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। आपकी विशेष डिमांड पर ये वीडियो ला रहा हूँ, तो एग्जाम से पहले काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देख के जरूर जाइएगा, एग्जाम में आपको हेल्प मिलेगी। और नेक्स्ट हम शुरू करते हैं, यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, परिवहन के सभी रूपों को आ, कहा जाता है, क्या कहा जाता है? उन्हें संचार पथ कहा जाता है। परिवहन के सभी रूपों को संचार पथ कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थान का अर्थ देश की अर्थव्यवस्था को संचार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना है, तो वैश्वीकरण का अर्थ है। ठीक है, वैश्वीकरण का अर्थ है देश की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ संपूर्ण विश्व को एक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरातलीय तथा भूमिगत जलीय संसाधन का कुशल प्रबंधन कहलाता है, तो वो जल संभर प्रबंधन कहलाता है। ठीक है, धरातलीय और भूमिगत जल संसाधनों का कुशल प्रबंधन जल संभर प्रबंधन कहलाता है। अगला प्रश्न है, एक बहुउद्देशीय उपग्रह प्रणाली है जो दूरसंचार, मौसमी घटनाओं के अवलोकन तथा अन्य आंकड़ों और कार्यक्रमों के लिए उपयोगी है, तो यह है इनसैट।
और अब हम करेंगे अति लघुत्तरात्मक प्रश्न। तो पहला प्रश्न है अति लघुत्तरात्मक में पहला प्रश्न है कि जनसंख्या वृद्धि से आप क्या समझते हैं। आपको लिखना है, समय के दो अंतरालों के मध्य एक क्षेत्र विशेष में होने वाले जनसंख्या के परिवर्तन को जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। नेक्स्ट है, विश्व के विकसित देश खनन संबंधी कार्यों से पीछे क्यों हट रहे हैं? तो क्योंकि विकसित देशों में मानवीय श्रम महंगा है, इसीलिए इन देशों को खनन कार्य में अधिक श्रम लगाना, लागत व्यय करनी पड़ती है, इसीलिए ये लोग खनन संबंधी कार्यों से पीछे हट रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, सिलिकॉन घाटी कहाँ पर स्थित है? तो आपको लिखना है कि सिलिकॉन घाटी संयुक्त राज्य अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को के समीप स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है चौथा, पर्यटन से आप क्या समझते हैं, पर्यटन से क्या आशा है? उत्तर लिखना है कि पर्यटन एक यात्रा है जो व्यापार की अपेक्षा आनंद के उद्देश्य से की जाती है। ये हमने किया खंड अ, जिसमें हमने बहुविकल्पात्मक रिक्त स्थान वाले और अति लघुत्तरात्मक प्रश्न देखे। आइए करते हैं खंड ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव भूगोल की विचारधाराओं को स्पष्ट कीजिए। आप लिखेंगे कि मानव भूगोल की तीन विचारधारा हैं जो निम्नलिखित हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पर आपको English compulsory, Hindi compulsory, history जो और पॉलिटिकल साइंस और हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण वीडियोज़ भी मिलेंगे और लाइव क्लास भी रहेगी रोजाना शाम आठ बजे। आप जुड़िए हमारे साथ। तो पहला प्रश्न है पर्यावरण निश्चयवाद। मानव भूगोल की विचारधाराओं में पहला है पर्यावरण निश्चयवाद। इसमें क्या होता है कि मानव प्राकृतिक वातावरण के अंतर संबंधों की इस विचारधारा में मानवीय क्रियाकलापों पर प्रकृति का पूर्ण नियंत्रण माना जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि मनुष्य पर प्रकृति का नियंत्रण है। दूसरा है संभववाद। तो इसमें क्या होता है कि मानव और प्राकृतिक वातावरण के अंतर संबंधों की यह विचारधारा मानवीय चयन या मानवीय स्वतंत्रता को महत्व प्रदान करती है। और तीसरा है नव निश्चयवाद। इसमें मानव और प्राकृतिक वातावरण के अंतर संबंधों की यह विचारधारा यह बताती है कि प्राकृतिक नियमों का अनुपालन कर मानव प्रकृति पर विजय प्राप्त कर सकता है। तो ये हमने देखा मानव भूगोल की तीन विचारधाराएं। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके अनुसार मानव भूगोल की किस अन्य प्रकार, मानव भूगोल किस अन्य प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित हैं? मानव भूगोल किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंध है? लिखेंगे कि मानव भूगोल के अंतर्गत भूपटल के विभिन्न भागों में प्राकृतिक वातावरण के संदर्भ में मानवीय क्रियाकलापों के अध्ययन को महत्व प्रदान किया जाता है। चूँकि मानव मानवीय समाज की एक महत्वपूर्ण इकाई है, अतः मानव भूगोल की उन सभी सामाजिक विज्ञानों से स्वतः संबंध स्थापित हो जाता है जो अपने अध्ययनों में मानवीय क्रियाकलापों के अध्ययनों को प्रधानता प्रदान करते हैं।
आगे बढ़ते हैं। विकासशील देशों में नगरीय बस्तियों को किन किन पर्यावरणीय समस्याओं का सामना करना पड़ता है बताइए। तो आपको लिखना है कि जो विकासशील देश हैं उनमें जो नगरीय बस्तियां हैं उनको निम्नलिखित पर्यावरणीय समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पहला फिर लिखना है विभिन्न कार्यों तथा पीने के लिए जल की पर्याप्त आपूर्ति नहीं मिल पाती। दूसरा है कि घरेलू और औद्योगिक कार्यों के लिए परंपरागत ईंधन के व्यापक उपयोग के कारण वायु प्रदूषण होता है। नेक्स्ट है औद्योगिक और घरेलू अपशिष्ट को सामान्य सीवर व्यवस्था में डाल दिया जाता है तथा इसे बिना शोधित किए अनिश्चित स्थानों पर डालने से जल प्रदूषण तथा संक्रमण संक्रामक बीमारियों की संभावना बढ़ जाती है। और नेक्स्ट लिखना है कि नगरों में विशाल कंक्रीट के ढांचों की प्रमुखता मिलने से नगर के आंतरिक भाग अधिक गर्म होकर उष्म द्वीप के रूप में कार्य करने लगते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और सातवां क्वेश्चन है, ग्रामीण बस्तियों का वर्गीकरण किन्हीं दो मापदंडों के आधार पर कीजिए। तो ग्रामीण बस्तियां जो है, ग्रामीण बस्तियां इसका वर्गीकरण हम दो मापदंडों के आधार पर इस प्रकार कर सकते हैं। पहला तो है विन्यास के आधार पर। ग्रामीण बस्तियों का जो, जो ग्रामीण बस्तियों के बसने के जो आधार हैं उसमें पहला है विन्यास के आधार पर। विन्यास के आधार पर ग्रामीण बस्तियां निम्न प्रकार से होती हैं। एक तो होता है मैदानी ग्राम, दूसरे होते हैं पठारी ग्राम, तीसरे होते हैं तटीय ग्राम, चौथे होते हैं वन ग्राम और पांचवें होते हैं मरुस्थलीय ग्राम। तो विन्यास के आधार पर अगर सीधा यहीं से प्रश्न बनता है कि विन्यास के आधार पर ग्रामीण बस्तियां कितने प्रकार की होती है, तो आप लिखेंगे पांच प्रकार की होती है: मैदानी ग्राम, पठारी ग्राम, तटीय ग्राम, वन ग्राम और मरुस्थलीय ग्राम। और दूसरा इसका प्रकार है आकृति के आधार पर। तो बस्तियों की जो ग्रामीण बस्तियां हैं इनकी आकृति के आधार पर ग्रामीण बस्तियां निम्न प्रकार की होती है। पहला तो होता है रेखीय प्रतिरूप, जैसे नदी, नहर आदि के किनारे जो बस्ती है। दूसरा होता है आयताकार प्रतिरूप, तीसरा होता है वृत्ताकार प्रतिरूप, चौथा है तारे के आकार का प्रतिरूप और नेक्स्ट है टी आकार का प्रतिरूप, टी आकार, वाई आकार, क्रॉस आकार का प्रतिरूप और फिर अंतिम है दोहरे ग्राम। तो ये सात प्रकार के हैं आकृति के आधार पर जो ग्रामीण बस्तियों का, ग्रामीण बस्तियां जो है वो यहाँ पर हो गई सात प्रकार की। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न है आज की इस क्लास का, भारत में आंतरिक प्रवास की कोई दो धाराएं बताइए। तो पहला तो आपको लिखना है कि ग्रामीण से ग्रामीण प्रवास है ना, आंतरिक प्रवास, एक ग्राम से दूसरे ग्राम को होने वाला आवागमन ग्रामीण से ग्रामीण प्रवास कहलाता है। भारत में ग्रामीण से ग्रामीण प्रवास की धारा में महिलाओं की संख्या सर्वाधिक रहती है, जिसका प्रमुख कारण महिलाओं का विवाहोपरांत एक ग्राम से दूसरे ग्राम में प्रवास करना रहा है। और दूसरा है ग्रामीण से नगरीय प्रवास। ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में होने वाला आवागमन ग्रामीण से नगरीय प्रवास कहलाता है। भारत में इस धारा के अंतर्गत महिलाओं की तुलना में पुरुषों की संख्या अंतर्राज्यीय प्रवास स्तर पर अधिक होती है, विशेष करके रोजगार के उद्देश्य से जो है वो ये प्रवास किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1951 से 81 के दशकों को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है, इसके कोई तीन कारण बताइए। तो लिखेंगे कि जनसंख्या विस्फोट, इस अवधि के दौरान जनसंख्या विस्फोट के प्रमुख कारण निम्नलिखित है। पहला है जन्म दर का उच्च रहना जबकि मृत्यु दर का कम होना। दूसरा है इस समयावधि में आप्रवास का अधिक होना और तीसरा है चिकित्सा का स्तर ऊंचा होना और अर्थव्यवस्था का विकास होना।
और नेक्स्ट एवं अंतिम प्रश्न है, ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में कोई दो आधारभूत अंतर बताइए। तो ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में जो आधारभूत अंतर है वो इस प्रकार है। ग्रामीण बस्तियां अपनी आधारभूत आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति भूमि आधारित प्राथमिक क्रियाओं से करती हैं, जबकि नगरीय बस्तियां एक और कच्चे माल के प्रक्रमण और तैयार माल के विनिर्माण तथा दूसरी ओर विभिन्न प्रकार की सेवाओं पर निर्भर करती हैं। दूसरा पॉइंट लिखना है कि ग्रामीण बस्तियां नगरीय बस्तियों को कच्चा माल और खाद्य पदार्थ उपलब्ध कराती हैं, जबकि नगरीय बस्तियां वस्तुएं तथा सेवाएं न केवल अपने लिए उत्पन्न करती हैं बल्कि इन्हें ग्रामीण क्षेत्रों को भी प्रदान करती हैं। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप सभी को एग्जाम से पहले ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बेस्ट ऑफ लक आप सभी को एग्जाम के लिए। और इसी प्रकार के वीडियोज़ हमारे अदर सब्जेक्ट में भी रहेंगे, तो एग्जाम के बाद में फिर मिलते हैं दूसरे सब्जेक्ट में। Thank you very much.